पाकर खोना क्या होता है ये देवी अहिल्या बड़े अच्छे से जानती है और समझने लगी है ये बात पार्वती भी। और कमाल है ना, उसने तो पाया भी नहीं जिसे उसे खोने का डर सताने लगा है। नमस्कार, Punyashlok ahilyabai शो में हम देख रहे हैं कि देवी अहिल्या के समक्ष पार्वती ने बहुत बड़ी बात कह दी है। चलो उसने कही सो कही, मगर यहाँ पर देवी अहिल्या का अब क्या प्रत्युत्तर होगा? देवी अहिल्या अब क्या करेंगी? क्या वो वाकई में इस पार्वती के लिए अपना हक, अपना अधिकार त्याग देंगी? क्या युवराज को कहेंगे कि आप पार्वती के पास जाइए? क्या कह पाएंगी और क्या वाकई में कह देंगी? देखिए, जिस प्रकार की देवी अहिल्या हैं, जैसा हम देख रहे हैं कि वो त्याग की देवी बनी हुई हैं, अपना हर अधिकार त्यागने के लिए तैयार है सिर्फ दूसरों की खुशी के लिए, तो क्या वो यहाँ पर पार्वती के लिए युवराज को कह देंगी मेरे पास मत आइए? क्या कुछ ऐसा बर्ताव होगा? या फिर ये जो मामला चल रहा है रेणुका वाला और उस कैलाश व्यापारी वाला, क्या देवी अहिल्या उसका सहारा लेंगी और अपनी दूरियां बढ़ा देंगी युवराज से, ताकि युवराज खंडेराव पार्वती के नज़दीक जा पाएँ, क्योंकि शादी होने वाली है दोनों की और दोनों के बीच में अभी से दूरियां ना आएँ। क्या देवी अहिल्या ऐसा कर देंगी? कर सकती हैं, बिल्कुल कर सकती हैं। मगर देखिए, यहाँ पर पार्वती ने सबक भी दे दिया है देवी अहिल्या को। सबक ये कि जो बहुमूल्य रत्न आपको मिला है उसे यूं ही नहीं खोना चाहिए। कुछ गलतफहमियाँ या फिर थोड़ी सी ढील उस रत्न को आपसे दूर कर सकती है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, जो देवी अहिल्या कर चुकी है और आगे भी करेंगी, ऐसा संभावनाएं हैं। अब पार्वती ने कह दिया कि युवराज मेरे हैं, जबकि अभी तक हुए नहीं हैं, कोई अधिकार नहीं है, मगर वो अधिकार जता रही है और इसीलिए देवी अहिल्या से रूखा बर्ताव कर रही है, उनका अपमान भी कर रही है, मंदिर में अपमान कर रही है, यहाँ तक कि अपनी सासू बाई के समक्ष भी देवी अहिल्या का अपमान कर रही है। मगर कोई बात नहीं, उसका बर्ताव है, करने दो, जैसी उसकी समझ है वैसी कर रही है। मगर क्या यहाँ पर देवी अहिल्या उसके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए, उसके दिल में फिर से खुशियाँ लाने के लिए, उसके जीवन में जो युवराज लग रहा है कि यहाँ दूर जा रहे हैं, युवराज को नज़दीक करने के लिए उसके देवी अहिल्या दूरियाँ बना लेगी युवराज से? क्या वो किसी ना किसी मुद्दे पर टकराएंगी और दूरियाँ बढ़ाना ही चाहेंगी, दिखावे के लिए सही, ताकि युवराज खंडेराव पार्वती के नज़दीक जा पाए और पार्वती के चेहरे पर मुस्कुराहट आ पाए? देखिए, मुझे तो लगता है देवी अहिल्या काम कर सकती हैं और बड़ी आसानी से कर सकती हैं। खुद कितनी तकलीफ़ में हो मगर उनसे किसी और तकलीफ़ देखी नहीं जाती, इसलिए वो काम कर सकती हैं। मगर इतना है कि देवी अहिल्या को उसने एक सबक तो दिया है कि आपके पास जो चीज़ है, जो रिश्ते हैं, उनको थामे रखिए, किसी और के पास मत जाने दीजिए, बांटिए मत उसे। मगर ये देवी अहिल्या है, पार्वती की समझ में नहीं आएंगी। इन्हें कर्तव्यों में सुख मिलता है, अधिकारों में नहीं।